नमस्कार, स्वागत है आपका मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ की खबरों में। मैं हूं आपके साथ सुमन पाल। मोदी सरकार के अमर जवान ज्योति को बुझाने के फैसले के बाद छत्तीसगढ़ की भूपेश बघेल सरकार ने अपने यहां अमर जवान ज्योति की नींव रखने का फैसला किया है। तीन फरवरी को कांग्रेस सांसद राहुल गांधी इसकी नींव रखेंगे और सीएम भूपेश बघेल ने शनिवार को ट्वीट कर इसकी जानकारी देते हुए लिखा है कि हमारे शहीदों की वीर गाथाएं हमारी पीढ़ियों के लिए प्रेरणा पुंज है और देश के लिए ना लड़ने वाले ये सब नहीं समझेंगे। राहुल गांधी तीन फरवरी को ही छत्तीसगढ़ में अमर जवान ज्योति की नींव रखेंगे और भारत माता के सपूतों को यही सच्ची श्रद्धांजलि होगी। रविवार को पत्रकारों से बात करते हुए भूपेश बघेल ने कहा कि कांग्रेस की विचारधारा गांधी से प्रेरित है, यहाँ सत्य और अहिंसा के बारे में है और जबकि पीएम मोदी की विचारधारा सावरकर और गोडसे की है और वो हिंसा और साजिश के बारे में है। कांग्रेस और भाजपा एक नदी के दो अलग-अलग किनारे हैं। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि 16 फरवरी को ही संत रविदास की जयंती पूरे प्रदेश में मनाई जाएगी। अनुसूचित जाति समुदाय के विकास और कल्याण के लिए आवश्यकता हुई तो नई योजनाएं बनाई जाएंगी। मुख्यमंत्री आपको बता दें कि चौहान ने शाहगंज में ही अहिरवार समाज द्वारा आयोजित सम्मान समारोह को संबोधित कर रहे थे और प्रधानमंत्री आवास योजना के हितग्राहियों ने भी मुख्यमंत्री चौहान का सम्मान किया। मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रदेश सरकार ने ही अनुसूचित जाति, जनजाति और गरीब परिवार के बच्चों के लिए निःशुल्क किताबें, छात्रवृत्ति और हॉस्टल सुविधा उपलब्ध कराने के साथ ही मेधावी बच्चों की मेडिकल इंजीनियरिंग की फीस भी दे रही है। उन्होंने ये भी कहा कि सरकार ने लोगों को प्रधानमंत्री आवास उपलब्ध कराने का भी काम किया ताकि गरीब व्यक्ति की सम्मान के साथ जीवन यापन कर सके। मुख्यमंत्री चौहान ने कहा कि प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना और मुख्यमंत्री अन्नपूर्णा योजना के तहत निःशुल्क राशन उपलब्ध कराया जा रहा है ताकि गरीब परिवारों को जीवन निर्वाह में ही कोई कठिनाई नहीं आए। उन्होंने ये भी कहा कि प्रदेश के छोटे-छोटे व्यवसायी को भी कोरोना काल में फिर से व्यवसाय शुरू करने के लिए ही प्रधानमंत्री स्वनिधि और मुख्यमंत्री आर्थिक कल्याण योजना के तहत ही दस हजार रुपए बिना ब्याज दिए जा रहे हैं। मुख्यमंत्री चौहान ने यह भी कहा कि प्रत्येक महीने प्रदेश के ही सर्व सहायता समूह को दो सौ करोड़ रुपए का बैंक लीकेज कराया जा रहा है। उन्होंने कहा कि प्रदेश के कई सौ सहायक समूह उत्सुक कार्य कर रहे हैं। वहीं मध्य प्रदेश के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने कहा कि प्रदेश में ही पुलिसकर्मियों की सुविधा के लिए बड़े पैमाने पर आवास निर्माण हो रहा है और मेरा प्रयास है कि निकट भविष्य में प्रदेश सरकार के अधिकतम पात्र जवानों को सर्व सुविधायुक्त आवास मिल जाए।
कि हमारे जवानों के द्वारा संघर्ष जो किया, और कोरोना में तो सच में सैनिकों जैसा संघर्ष था। जब हम सब लोग छुपे हुए टीवी के सामने लॉकडाउन के प्रथम कोरोना की लहर में कोरोना की भयावहता को देखते थे, तब मेरे पुलिस का जवान सड़क पर लॉकडाउन को सफल कराने के लिए खड़ा रहता था। बीएसएनएल के जो यहाँ पर क्वार्टर है, इंदौर में, भोपाल में, ग्वालियर में और जबलपुर में और मध्य प्रदेश में अनेक जगहों पर, सारे के सारे बंगले हम मध्य प्रदेश में किराए पर लेकर एक साथ में हम पूरे की पूरी पुलिस फोर्स को किराए के मकान से हटा के वहाँ पर शिफ्ट करने के बारे में लगातार हम विचार कर रहे हैं। हम पीपीपी मॉडल पर भी विचार कर रहे हैं कि कैसे पीपीपी मॉडल पे हम किस तरह।
वहीं सोमवार को ही किसान विश्वासघात दिवस मनाएँगे और उनका आरोप है कि केंद्र ने समझौते के बाद लिखित वादों को पूरा नहीं किया, इसलिए किसान आंदोलन से जुड़े संगठन प्रदर्शन कर केंद्र का ध्यान आकर्षित करेंगे। और किसानों ने तीन कृषि कानूनों के खिलाफ एक साल से ज्यादा लंबा आंदोलन चलाया था और विवादित कानूनों की वापसी और सरकार के साथ समझौते के बाद आंदोलन खत्म हुआ था। आपको बता दें कि विश्वासघात दिवस मनाने का फैसला संयुक्त किसान मोर्चा की 15 जनवरी को आयोजित बैठक में लिया गया था और संयुक्त किसान मोर्चे के ही देश भर में किसानों से कहा जा रहा है कि 31 जनवरी को ही विश्वासघात दिवस मनाकर ही केंद्र सरकार तक अपनी नाराजगी पहुंचाएँगे। इसके साथ ही छत्तीसगढ़ किसान मजदूर महासंघ के ही संयोजक मंडल के सदस्य तेजराम विद्रोही ने भी कहा है कि केंद्र ने 9 दिसंबर के ही अपने पत्र में लिखा कि कोई वादा पूरा नहीं किया। आंदोलन के दौरान किसानों पर दर्ज मुकदमे को तत्काल वापस लेने और मृत किसानों के परिवारों को मुआवजा देने के वादे पर पिछले दो सप्ताह में कोई भी कार्रवाई नहीं हुई है। उन्होंने ये भी कहा कि सभी फसलों का न्यूनतम समर्थन मूल्य घोषित करने के मुद्दे पर भी सरकार ने कमेटी के गठन की कोई घोषणा नहीं की। विद्रोही ने कहा कि सरकार सोमवार को देश भर में ही आपको बता दें कि किसानों का फिलहाल प्रदर्शन चलेगा। वहीं छत्तीसगढ़ के बलरामपुर जिले में चार बच्चों की मां के साथ जबरदस्ती दुष्कर्म करने का मामला सामने आया था, जिसके बाद पुलिस ने आरोपी को फिलहाल गिरफ्तार कर लिया है। दरअसल पूरा मामला बलरामपुर जिले के राजपुरा थाना अंतर्गत डीगर नगर का बताया जा रहा है और इसके साथ ही जहाँ पर बताया जा रहा है कि चार बच्चों की माँ के साथ जबरदस्ती कर दुष्कर्म करने वाला आरोपी बलरामपुर पुलिस ने गिरफ्तार फिलहाल कर लिया है। और थाना प्रभारी अखिलेश सिंह से मिली जानकारी के अनुसार ठाकुर प्रसाद पिता पुरुषोत्तम थाना पहुँचे थे और उन्होंने केस दर्ज करवाकर 27 जनवरी की रात को ही 8 बजे कमलेश घासी पिता भागुड़ घासी ने भी चार बच्चों की मां को मारपीट कर बाइक में बैठाकर अपने घर ले जाकर उसके साथ दुष्कर्म किया था, जिसके बाद थाना प्रभारी ने तत्काल पुलिस टीम रवाना कर आरोपी को गिरफ्तार कर लिया और उसे जेल भेज दिया गया।
और रिपोर्ट लिखाया किसकी लड़की के साथ में गांव का ही कमलेश सोनवानी अपने घर में ले जाकर दो दिन तक रख के इसके साथ बलात्कार किया है। हमने मामले की गंभीरता को देखते हुए तत्काल अपराध पंजीबद्ध किया और अपराध इसको कमलेश सोनवानी को पकड़े हैं, आज रिमांड पर भेज रहे हैं। आया और रिपोर्ट।
मध्य प्रदेश में रविवार को कोरोना वायरस संक्रमण के 9,305 नए मरीजों की पुष्टि होने के बाद कुल मामले बढ़कर नौ लाख उनचास हजार चार सौ उनतीस हो गए। स्वास्थ्य विभाग के एक अधिकारी ने जानकारी दी कि पिछले 24 घंटों में प्रदेश में महामारी की वजह से 9 लोगों की मौत हुई है। इसे मिलाकर राज्य में अब तक कुल 10,616 लोग संक्रमण से अपनी जान भी गंवा चुके हैं। उन्होंने कहा कि रविवार को कोरोना वायरस संक्रमण के ही इंदौर में 1936 और भोपाल में 1784 मामले दर्ज किए गए। ये दोनों जिले इस संक्रमण रोग से ही प्रदेश में सबसे अधिक प्रभावित हैं। उन्होंने कहा कि प्रदेश में ही वर्तमान में तिरसठ हजार दो सौ सत्तानवे मरीज उपचाराधीन हैं और पिछले 24 घंटों में ही 12,041 लोग संक्रमण से उभरे हैं और अब तक आठ लाख अट्ठासी हजार पाँच सौ छब्बीस लोग संक्रमण को मात दे चुके हैं। अधिकारी ने यह भी बताया कि राज्य में ही रविवार को अठतीस हजार तिरासी लोगों को कोविड नाइन्टीन रोधी टीके की खुराक दी गई और टीके की अब तक कुल दस करोड़ तिरानवे लाख तेरह हजार तीन सौ आठ खुराकें दी जा चुकी हैं। वहीं छत्तीसगढ़ में भी कोरोना का संक्रमण अब धीरे धीरे कम हो रहा है। तीसरी लहर का पीक गुजर गया और ऐसा लग रहा है कि रविवार को प्रदेश में ही 2373 नए केस मिले हैं, जिसमें रायपुर में ही सबसे ज्यादा 374 संक्रमितों की पुष्टि हुई है। वहीं कोरोना से प्रदेश में ही 10 लोगों की जान भी चली गई। कोरोना से मौत के आंकड़े अब भी डरा रहे हैं। रायपुर, दुर्ग और धमतरी और रायगढ़ में सबसे ज्यादा केस मिले हैं। प्रदेश में अभी पच्चीस हजार सात सौ चौंतीस सक्रिय मरीज हैं और छत्तीसगढ़ में इस महामारी से ही अब तक 13,834 लोगों की जान जा चुकी है और रविवार को ही पच्चीस हजार नौ सौ उनचास सैंपलों की जांच की गई और प्रदेश में ही पॉजिटिविटी अगर रेट की बात की जाए, दर की बात की जाए तो आठ दशमलव बासठ प्रतिशत से बढ़कर नौ दशमलव चौदह प्रतिशत हो गई है। आपको बता दें कि कोरोना संक्रमण से दुर्ग में ही 4 और रायपुर में 2 और राजनंदा गांव में भी कोरबा और सूरजपुर और कांकेर में एक एक की मौत हुई है और 25 जनवरी को 24 घंटे में सर्वाधिक 23 लोगों की मौत हुई थी, जो तीसरी लहर की सबसे बड़ी संख्या थी। वहीं हॉस्पिटल से ही अट्ठानवे लोग डिस्चार्ज हुए तो वहीं एक हजार 646 लोगों ने होम आइसोलेशन पूरा किया है। राज्य नोडल अधिकारी डॉक्टर सुभाष मिश्रा ने भी ये जानकारी दी है कि कोरोना का संक्रमण कम हुआ है। ये टीकाकरण का असर हो सकता है कि अचानक तेज संक्रमण के बाद भी दूसरी लहर जैसी स्थिति नहीं बनी। मध्य प्रदेश के लोगों को कड़ाके की सर्दी से थोड़ी राहत मिलती नजर आ रही है। न्यूनतम तापमान में ही तीन से चार डिग्री की बढ़ोतरी देखने को मिली है और मौसम विभाग के अनुसार तीन फरवरी तक ही मध्य प्रदेश के अधिकांश हिस्सों में ही न्यूनतम तापमान में चार से छह डिग्री सेल्सियस क्रमिक वृद्धि होने की संभावना है और इसके बाद तीन चार डिग्री सेल्सियस गिरावट की भी संभावना है। छह फरवरी तक मध्य प्रदेश का मौसम शुष्क बने रहने की भी संभावना जताई गई है और अभी तीन चार दिनों तक ही लोगों को ठंड से राहत मिलेगी और इसके साथ ही एक सक्रिय पश्चिमी विक्षोभ के ही दो फरवरी दो हज़ार बाईस से ही उत्तर पश्चिम भारत को ही प्रभावित करने की संभावना बनी हुई है और तीन फरवरी को एक प्रेरित चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र दक्षिण पश्चिम राजस्थान और आसपास के इलाकों में बनने की भी संभावना है। तीन फरवरी तक मध्य प्रदेश के अधिकांश हिस्सों में ही न्यूनतम तापमान में चार, छह और डिग्री सेल्सियस रहने की क्रमिक वृद्धि होने की भी संभावना जताई गई है और उसके बाद तीन चार डिग्री सेल्सियस गिरावट की भी संभावना है। वहीं पश्चिम विक्षोभ के ही उत्तर भारत में और प्रवेश करने पर ही मौसम के मिजाज में परिवर्तन आने की संभावना है और इसके तहत ही कहीं-कहीं बादल भी छाए रह सकते हैं। मौसम वैज्ञानिक के अनुसार रविवार को एमपी के ही मंडला में सबसे कम तापमान चार डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया जा रहा गया है।